हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel veterinary advice में। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Veterinary Medicine के बारे में। आज हम बात करेंगे एक इंजेक्शन के बारे में जिसके लिए हमारे काफ़ी सब्सक्राइबर के कमेंट आ रहे थे कि सर आप इस इंजेक्शन पर वीडियो बनाएं, तो आज हमने उसी इंजेक्शन पर वीडियो बनाई है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ में दबाएं प्रेस the bell icon ताकि नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके आपको सबसे पहले। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हमारा आज का इंजेक्शन है उसका नाम है एबल इंजेक्शन। उसको एमएसडी कंपनी द्वारा तैयार किया गया है। इसमें फनीरामाइन मेल्टेट होता है। यह इंजेक्शन 22.75 mg पर ml में होता है। यह एक एंटी एलर्जिक ड्रग है। आप इसे तभी यूज कर सकते हैं अगर आपके पशु को किसी भी प्रकार की एलर्जी या एलर्जिक कंडीशन दिखाई देती है तो आप अपने पशु को यह इंजेक्शन लगवा सकते हो। अब बात करते हैं इंडिकेशन यानी कि लक्षणों के बारे में। आप इसे एलर्जिक डिसऑर्डर में इसे यूज कर सकते हैं, जिसमें नंबर फर्स्ट पर हम बात करेंगे एक्जिमा के बारे में। इसमें क्या होता है कि पशु की कोई भी नई या पुरानी सोजिश है जो पहले लाल होती है और उसके बाद उसमें खुजली होनी शुरू होती है और छोटे छोटे पिंपल या फुंसियाँ निकल आती हैं और उनके फूट जाने के बाद चमड़ी की सतह से सीरम निकलने लगता है जो बाद में सूख कर पापड़ी या खरींड का रूप धारण कर लेता है। इस लक्षण को हम एक्जिमा बोलते हैं। इसमें में आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। नंबर सेकंड रिहिंटिस। इसमें क्या होता है, नासक की श्लेषिक कला की सोजिश या जिसे हम नासा शोथ भी बोल सकते हैं, ऐसी स्थिति में भी आप इस इंजेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। थर्ड फोटोडर्मेटाइटिस, इसमें भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि एलर्जी से बाहरी चमड़ी में सोजिश आ जाती है जिसका कारण सूरज की किरणों का चमड़ी पर बुरा प्रभाव या सूरज की रोशनी से होने वाली चमड़ी की एलर्जी कह सकते हैं। इसमें भी यह इंजेक्शन यूज हो सकता है। फोर्थ जो है वो है डार्मटाइटिस। इसको आप डार्मटाइटिस में भी यूज कर सकते हैं। इसमें चमड़ी या जिसे हम त्वचा बोलते हैं उसमें अगर सूजन आ जाए तो भी यह इंजेक्शन हम उसे लगा सकते हैं। फिफ्थ, आप इसे स्किन ओडिमा में भी यूज कर सकते हैं जिसमें ऊतकों के नीचे तरल इकट्ठा होने लगता है। कोशिकाएं के मध्य समान में भी ये तरल आ सकता है, उसमें भी यह इंजेक्शन आप यूज कर सकते हैं।
सिक्स, आर्टिकेरिया, यह एक रक्त ब्लड संबंधी प्रतिक्रिया है जिसमें किसी रासायनिक पदार्थ के सामने होने से जिसमें चमड़ी के ऊपर हमें छोटे छोटे लाल पीले दाने देखने को मिलते हैं, उसमें भी यह इंजेक्शन को हम यूज कर सकते हैं। सेवन, प्रेगनेंसी टॉक्सीमा, यह रोग भेड़ बकरियों में ज्यादा होता है, इस स्थिति में भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। एट, Mastitis, जिसे हम थनैला रोग भी बोलते हैं, उसमें भी आप इसको यूज कर सकते हैं। Mastitis की पूरी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर उसकी वीडियो को देख सकते हैं, उसकी आपको फुल जानकारी मिल जाएगी कि Mastitis रोग क्या होता है। नाइन्थ, आप बर्न्स में भी इसे यूज कर सकते हैं, जिसमें ताप संबंधी जैसे किसी गर्म वस्तु या गर्म तरल पदार्थ के संपर्क में आने से या गर्मी आग से टिश्यू में जख्म होने की स्थिति में भी आप इस इंजेक्शन को जो है यूज कर सकते हैं। टेंथ, लैमिनिटिस में भी आप इसे यूज कर सकते हैं। इसमें पशु के खुरों की परतों या पलटन की सोजन, खासकर आगो आगे के पैरों में सोजन आ जाती है। यह रोग ज्यादातर जो है वो घोड़ों में पाया जाता है। इससे पशु लंगड़ा कर चलता है और पशु को ज्यादा टाइम खड़े रहने की तकलीफ हो जाती है या उसको दिक्कत होती है। Ruminal Tympani in cattle, पशु या खासकर भैंस और गाय में र्यूमन में तनाव आने या कमजोरी आने से इसमें पशु चारा खाना कम कर देता है और जो चारा खाता है उसे हाजम करने में भी पशु को मुश्किल होती है। इस स्थिति में भी आप इस इंजेक्शन को लगा सकते हो। इन रोग और डिसीज में आप अपने पशु को यह इंजेक्शन लगा सकते हो। अब बात करते हैं कि आप कितनी डोज दे सकते हो अपने पशु को। आपने लार्ज एनिमल जैसे भैंस, गाय, घोड़ा, उसको आपने फाइव से लेकर ten M L I M route से देनी है और जो स्मॉल एनिमल होते हैं जैसे भेड़ बकरी, उनको आपने आधा एम एल से two M L I M route से देना है। इंजेक्शन देते समय आपने ख्याल रखना है कि आप अपने पशु को ओवरडोज ना दें, उससे आपके पशु को जो है सुस्त अवस्था पड़ जाएगी। और आपने इस इंजेक्शन को घर पर इस्तेमाल नहीं करना है, आपने अपने Veterinary डॉक्टर की एडवाइस लेकर उससे लगवाना है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को, ताकि उनको भी Avilin injection के बारे में पता चल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, बाय बाय।